Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस, अगर आपने Smoothening, rebonding या केराटिन करवाई है और करवाने के बाद आपके बाल बहुत ज़्यादा वीक हो गए हैं, कमज़ोर हो गए हैं, hair fall होने लग गया है और आप कंफ्यूज हैं कि आपको अपने बालों पर Oiling करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, करनी चाहिए तो कब करनी चाहिए, तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Oiling को कैसे करें, मसाज कैसे करें, आपके बालों को बिल्कुल भी नुकसान नहीं होगा। Smoothening वाले बाल आपके काफ़ी टाइम तक स्मूथ, सिल्की एंड सॉफ्ट रहेंगे। तो गाइज़ वीडियो ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। गाइज़ मैंने करवाई है Smoothening और Smoothening करवाने के बाद मैं भी बिल्कुल कंफ्यूज थी कि मुझे अपने बालों पर Oiling कब करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए। तो गाइज़ Smoothening करवाने के बाद एक महीने के बाद ही आप Oiling कर सकते हैं। आप जो भी ऑयल यूज़ करना चाहते हैं वो ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ। आपको कॉटन लेनी है, कॉटन में डिप कर करके आपको ऑयल का यूज़ करना है। इस तरह से आपको Oiling करनी है। Smoothening करवाने से पहले जैसे आप Oiling करते थे, मसाज करते थे, बहुत ज़्यादा मसाज, हैवी हेयर Oiling, वो आपको नहीं करनी है। थोड़ा सा ही ऑयल लेना है और उसको आपको कॉटन से अपने पूरी स्कैल्प एंड लेंथ पर लगाना है। लेंथ पर आप हाथों से लगा सकते हैं, बट स्कैल्प पर आपको कॉटन की हेल्प से ऑयल लगाना है। कॉटन को ऑयल में डिप कर करके बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ऑयल लगाना है। बहुत ज़्यादा हैवी हेयर Oiling नहीं करनी, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा अपने बालों पर Oiling कर लेंगे फिर उतना ही ज़्यादा आप शैम्पू करेंगे और आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो सकते हैं। इसीलिए आपको बिल्कुल थोड़ा सा ही ऑयल लेना है। कॉटन से आपको अपनी पूरी स्कैल्प पर ऑयल लगाना है। इसके बाद मसाज भी आपको बहुत ही कम करनी है, वो भी मैं आपको आगे बताऊँगी कि आपको मसाज किस तरह से करनी है। कुछ लोग सोचते हैं कि Smoothening करवाने के बाद हम Oiling नहीं कर सकते, तो गाइज़ अगर हम Oiling नहीं करेंगे तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे, रफ़ हो जाएंगे, बेजान हो जाएंगे, कमज़ोर हो जाएंगे, डैंड्रफ की प्रॉब्लम हमें होगी, इचिंग की प्रॉब्लम होगी, स्कैल्प इन्फेक्शन हो सकता है, hair fall हमें होना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि जब हम Smoothening करवाते हैं तो हमारे बालों पर बहुत ही ज़्यादा केमिकल यूज़ किए जाते हैं, जो कि हमारे बालों को धीरे धीरे हमारे बालों पर असर करते हैं, हमारे बाल कमज़ोर होने स्टार्ट हो जाते हैं। इसीलिए गाइज़ Oiling ज़रूर करें। एक महीने तक आपको प्रिकॉशंस लेने हैं। एक महीने तक आप Oiling नहीं कर सकते, ब्रेड नहीं बना सकते, पॉनीटेल नहीं कर सकते, बट उसके बाद आपको अपने बालों की अच्छी वाली केयर करनी है। अगर आप एक महीना अपने बालों पर ये सब नहीं करेंगे, उसके बाद अगर स्टार्ट करेंगे तो आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो देखिए गाइस, पूरी स्कैल्प पर मैंने Oiling कर दी है कॉटन की हेल्प से। अब मुझे लेंथ पर ऑयल लगाना है। लेंथ पर आप बिल्कुल क्लोज से दे सकते हैं कि मैं ऑयल को किस तरह से लगा रही हूँ।
आपको अपनी फिंगर्स पर ऑयल लेना है, लेंथ पर इस तरह से आपको Oiling करनी है। बालों की पार्टीशन करके आप Oiling कर सकते हैं। जितना आपकी टिप्स पर ऑयल आता है सिर्फ उतना ही ऑयल आपको लगाना है। बहुत ज़्यादा हैवी हेयर Oiling बालों पर नहीं करनी है। बालों के एंड्स पर भी आपको अच्छी तरह से Oiling करनी है, इससे आपको स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपके बाल दो मुँहे बिल्कुल भी नहीं होंगे। हफ्ते में एक बार Oiling ज़रूर कीजिए। Oiling को कभी भी स्किप मत कीजिए। अगर आप, आप Oiling को स्किप कर देंगे, आप सोचेंगे कि मैंने तो Smoothening करवाई है, rebonding करवाई है, तो मैं तो ऑयल का यूज़ बिल्कुल भी नहीं कर सकती। गाइस आप बिल्कुल गलत सोच रही हैं। आपको Oiling ज़रूर करनी चाहिए, इससे आपके बाल और ज़्यादा सुंदर हो जाएंगे, आपके बालों में इतनी ज़्यादा शाइन आ जाएगी। अगर हम अपने बालों को डाइट ही नहीं देंगे, डाइट हमारे बालों को ऑयल से मिलेगी, अगर हम अपने बालों को डाइट ही नहीं देंगे तो हमारे बाल कैसे इतने हेल्दी रहेंगे। इस तरह से गाइज़ आपको लेंथ पर Oiling करनी है और स्कैल्प पर किस तरह से Oiling करनी है वो तो मैंने आपको बता ही दिया है कि कॉटन से आपको Oiling करनी है। इसके बाद मसाज भी आपको अपने बालों पर बड़े हल्के हाथों से करनी है। जैसे कि हम पहले मसाज करते थे, बहुत ज़्यादा अच्छी वाली मसाज, बालों को इधर उधर करना, वो वाली मसाज हमें नहीं करनी है। बिल्कुल हल्के हाथों से थोड़ी थोड़ी मसाज करनी है। फोरहेड एंड नेक पर भी मसाज करनी है। अगर आप इस तरह से Oiling करेंगे ना, आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा, उल्टा आपके बाल इतने ज़्यादा सुंदर हो जाएंगे, सॉफ्ट सिल्की रहेंगे। जो Smoothening वाली लुक है ना वो आपकी काफ़ी टाइम तक रहेगी। तो देखिए इस तरह से आपको मसाज करनी है बालों पर। मसाज इस तरह से करनी है कि ताकि आपके बालों में बिल्कुल भी टैंगल्स ना पड़ें। ब्रेड आपको नहीं बनानी है क्योंकि Oiling वाले बालों पर अगर आप एक महीने बाद ही ब्रेड बना लेंगे और वो आपके बालों में फिर बेंड पड़ सकता है। ब्रेड आप बना सकते हैं बट कुछ देर बाद जब आपकी Smoothening को दो ढाई महीने हो जाएं फिर आप ब्रेड भी बना सकते हैं। Oiling करने के बाद आपको बालों को ओपन ही छोड़ देना है या फिर आप कैचर का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए गाइस इस तरह से आपको नेक पर भी मसाज करनी है। बिल्कुल आपको अपने बालों को स्ट्रेट रखना है। आप देख सकते हैं कि जिस तरह से हम Oiling कर रहे हैं उससे हमारे बाल बिल्कुल स्ट्रेट रह रहे हैं। मैंने बालों को फोल्ड नहीं किया, ऊपर नीचे नहीं किया, टैंगल्स मैंने बालों को बिल्कुल भी टैंगल्स नहीं पड़ने दिए हैं। कानों के पीछे भी आपको इस तरह से मसाज करनी है। Smoothening करवाने के बाद अगर आप इस तरह से Oiling करेंगे ना तो आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा, आपके बाल ड्राई नहीं होंगे, hair fall की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपके बाल रफ नहीं होंगे, पतले नहीं लगेंगे, थिन नहीं लगेंगे।
Oiling को कभी भी स्किप मत कीजिए और ये वाला सोच तो बिल्कुल मत रखें कि आपको Oiling नहीं करनी है। Oiling से आपके बाल ख़राब हो जाएंगे, Smoothening वाली लुक नहीं रह जाएगी। Oiling ज़रूर करनी है आपको, हफ्ते में एक बार या पंद्रह दिनों में एक बार तो Oiling करनी ही करनी है। तो देखिए गाइज़, अब मैं अपने बालों में से सारे टेंगल्स को रिमूव कर रही हूँ। वैसे तो जिस तरह से मैंने Oiling किया है वैसे बालों में मैंने बिल्कुल भी टेंगल्स को नहीं पड़ने दिया। अच्छी तरह से मैं अब कॉम्बिंग कर रही हूँ। आपको अपने बालों को इसी तरह से छोड़ देना है। अगर आपको घर का काम करना है तो आप अपने बालों पर कैचर का यूज़ कर सकते हैं। इससे आपके बाल बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे, आपके बालों में बेंड नहीं पड़ेगा, आपके बाल फोल्ड नहीं होंगे। आप चाहे तो अगले दिन भी हेयर वॉश कर सकते हैं, एक दो दिन बाद भी हेयर वॉश कर सकते हैं। इस तरह से आप कैचर का यूज़ कर सकते हैं। होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे। Thanks for watching.